question 1 without actual division find which of the following fractions are terminating decimals तो बीना divide किये यहाँ पर जितनी fractions है हमें यह पता करना है कि इन में से कौन से हैं जो terminating decimals हैं terminating decimals वो होते हैं जब हम divide करेंगे जिसे 25 से यह दि हम 9 में divide करें इस नमर को ध्यां से देखिए 25 से 9 में divide करेंगे तो remainder 0 आना चाहिए तब जाकर बोलेंगे कि वो terminating decimal है तो हमें बीना divide किये पता करना है कि terminating decimal इसमें से कौन है चलिए बारी-बारी से करते हैं one by one और समझते हैं तो first part of question 1 देखिए धान से 9 upon 25 है यहां तो 9 और 25 में सबसे पहले आप चेक करेंगी कोई count factor है क्या highest count factor जो भी होगा उसों cancel out कर लेंगे पहले तो हम देख रहें यहां पर कि 9 और 25 में कोई भी count factor नहीं है one के अलाबा तो यदि ऐसा मिल जाता है तो दूसरा step आपका यही है कि आप पता करेंगी कि इसका जो denominator है मतलब 25 25 के factors क्या है यदि 25 के factors केवल 2, 5 या both मनने कि या तो केवल 2 factors आएं या केवल 5 factors आएं मतलब denominator के या फिर 2 और 5 का combination कुछ आए तो समझ लेजिए कि one number terminating decimal होगी और यदि इनके अलावा कोई दूसरा number आ गया तो वह number terminating decimal नहीं होगा तो यहाँ पर check करते हैं, factorization पहले निकालते है 25 का, देखते हैं क्या मिलता है factors of 25 is equal to 5 into 5 into 1 यहाँ पर देख रहे हैं कि वहल 5 ही factor मिल रहे हैं, यह one तो सब में होता है तो 1 को ignore कर दिजिए, यहाँ पर 5 केवल factors मिल रहे हैं, तो मैंने क्या बताया था, 2 हो या 5 हो या बोथ हो मतलब कि केवल 2 ही factor आया या केवल 5 आया या फिर दूनों का combination आया तो वह number terminating decimal होगी ही होगी, तो this is a terminating decimal second part of question 1, 7 upon 12 है यहाँ पर, तो 7 और 12 में highest count factor क्या है, 1 है, मतलब कोई भी count factor नहीं है कहने का मतलब, तो HCF यहाँ पर 1 है, तो करना कहा है आपको, 7 upon 12 में जो 12 denominator है, इसके factors find करने है तो factors में यदि 2 और 5 केवल यही आता है, तो वह number terminating हो जाएगी, तो देखते हैं क्या आता है इसके factors since 12 is equal to 2 into 2 into 3, इसमें देखिए 2 तो आ रहा है, तो और 5 का 2 यहाँ पर है, बट 3 नहीं है देखिए 3 ऐसा number है, जो इन दो pairs में से नहीं है, तो 3 एक extra number है, यदि ऐसा मिलता है denominator factors में, तो यहाँ जो fraction होगा, और इसको यदि हम decimal form में represent करेंगे, तो वह terminating decimal नहीं होगा मतलब it is a non-terminating decimal, तो 7 upon 12 is a non-terminating recurring decimal, देखिए हम recurring लिख रहा हूँ क्योंकि यह एक racial number है और extra numbers का जो decimal representation होता है, यदि non-terminating होगा, तो recurring होता है मतलब कि repeat करते हैं कुछ digits, decimal के बाद, तो यहाँ पर यह non-terminating recurring जरू लिखिएगा 13 upon 16 में ध्यान देजीगा, 13 एक prime number है, तो there is no any other count factor than 1 in both तो 13 और 16 का कोई भी highest count factor नहीं है, 1 के लाबा, तो यहाँ पर बस क्या करना है, denominator का factorization करना है और देखना है कि इसके factors क्या आ रहे हैं, तो since 16 के जोड़ी factors निकालते हैं आप, तो मिलेगा 2 into 2 into 2 into 2, तो 4 times 2 मिलता है तो यदि 2 और 5 में से कोई भी एक number बार-बार आती है factor के रूप में, तो वह और यह जो factor आता है केवल denominator को देखना है ठीक है, denominator का, यहाँ 16 के जो factor से केवल 2 आ रहे हैं, therefore this number, this fraction has terminating decimal तो it is a terminating decimal, क्योंकि 2 और 5 में से केवल 2 ही repeat हो रहा है now the fourth part of first question, 25 upon 128, देखें यहाँ भी यह simplest form में है, क्योंकि कोई भी count factor नहीं है, 1 के लाबा, तो hcf इसका 1 है तो denominator का केवल हम करेंगे factorization, और देखेंगे कि इसके factors में 2 या 5 या combination of 2 and 5 आ रहा है या नहीं यदि यह आता है, तो terminating decimal होगा, नहीं तो नहीं होगा तो 128 के factorization करते हैं, तो मिलेगा 2 into 2 into 2, actually होता है, देखें 128 जो होता है, 64 टू जा, 64 टू जा होता है 128 तो 64 का आप जानते हैं क्या होता है, 88 जा होता है, मतलब कि यह होगा 64, 8, 8 जा 64 into 2, this is 128, तो इसमें आप देख रहे हैं केवल 2 ही factors आ रहे हैं, तो मैंने क्या बता है था, 2 हो या 5 हो, मतलब केवल 2 factors आ है, या केवल 5 factors आ है, या इन दोनों का combination आए, यदि denominator का factors ऐसे आते हैं, तो वह number terminating होगी, तो this is also terminating, तो इसमें आपन 50, देखिए 9 आपन 50 आपन 50 आलेडी simplest form में है, कोई भी count factor नहीं है, 1 के लबाद, तो highest count factor क्या है, 1 है, तो यहाँ पर बस हम क्या करेंगे, denominator के रिकालेंगे, factors, तो 50 के जो factors होंगे, वो होंगे 2 into 5 into 5, तो आप देख रहे हैं, केवल 2 और 5 के combination यहाँ पर हैं, मतलब 2 एक बार है, और 5 2 times, तो मैंने क्या बताया, कि 2 5 में से, इन दोनों factors आए, या फिर केवल एक ही factor आए, तो वह number यहाँ पर, वह number terminating decimal होती है, तो इस number is also a terminating decimal. Now the sixth part of question 1, 121 upon 125, तो यहाँ पर देखी, 121, 11 into 11 होता है, और 125 में 5 जो है, 3 times आता है, तो there is no any count factor other than 1, तो यह number जो है, simplest form में है, तो जब simplest form में होता है, तो इसके एक बार denominator के factors find करके, हम पता कर सकते हैं, कि यह fraction terminating decimal होगा या नहीं होगा, तो since 125 के जो factors होंगे, वो लिख लेंगे यहाँ पर, 5 into 5, 25, 25, 5 जो होता है, 125, So, यहाँ पर जो factors है, 5 ही आ रहा है, केवल, So, this is terminating decimal, 7th part of question 1, 19 अपान 55, देखिए, 19 प्राइम नमबर है, तो इन में केवल 1 ही है, जो common factor है, So, यह simplest form में already है, तो क्या करेंगे, केवल denominator के factors को find करके, पता कर सकते हैं, कि यह terminating decimal होगा या नहीं होगा, So, since 55 is equal to 5 into 11, देखिए, मैं यह ऐसा लिख रहा हूँ, तो into 1 already है, ऐसा assume कर लिजिएगा, क्योंकि 1 तो सबका factor होता है, तो यहाँ पर देखिए, 5 तो है factor, लेकिन 11 एक extra number है, ठीक है, तो मैंने क्या बता है था, कि 2, यदि केवल 2 ही factor आए, या फिर केवल 5 factor आए, या फिर दूनों का combination आए, तब ही आप कहेंगे, कि यह number, जो fraction दिया हुआ है, वो terminating decimal है, नहीं तो यह terminating नहीं होगा, मतलब it is non-terminating recurring decimal, Now the 8th part of question 1, 37 upon 78, तो यहाँ पर भी आप देख रहे है, 37 क्या है, प्राइम नंबर है, तो 37 and 78 में कोई भी count order नहीं है, other than 1, तो this is also given in simplest form, तो simplest form में करने की जोर्थ नहीं है, तो किवल हमें 78 के factors find करना है, और factors में देखना है, और उसको देखकर के पता कर लेंगे कि terminated decimal है या नहीं, 78 के factors होंगे, 2 into 3 into 13, 13 सिख जा होता है, 78, so this is your factors, into 1 रहेगा, बिल्कुल, यहाँ धान देख जीएगा किवल 2 ही आ रहा है यहाँ पर, 2 और 5, इन दोनों में से किवल 2 आ रहा है, और लेकिन extra यहाँ पर numbers भी है, 3 और 13, तो यहदि 2 और 5 के अलावा कोई और factor है, तो definitely यह जो fraction है, वो non-terminating decimal होगा, 9th part of question 1, 23 upon 80, 23 और 80 में कोई भी count factor नहीं है, other than 1, तो यहाँ पर hcf1 होगा, तो simplest form में already दिया हुआ है, ठीक है, सबसे पहले चेक करना आपको यही होता है, कि simplest form में है कि नहीं, उके, उसके बाद हमें यह पता करना पड़ेगा कि 23 upon 80 का जो denominator है, मतलब 80, इसके factors क्या आ रहे हैं, यह दि factors में केवल 2 आता है, या 5 आता है केवल, या फिर 2 और 5 का combination आता है, समझ लिजे कि यहाँ पूरा fraction का decimal representation, terminating decimal होगा ही होगा, तो since हम यहाँ पर 80 के factors लिख लेता हैं, तो 8 के factor लिखेंगे तो होगा, 2 इन्टो 2 इन्टो 2, 8 होगया, और 10 का लिखेंगे, तो इन्टो 2 इन्टो 5, अब देख रहे हैं के वल 2 आ रहे हैं, और एक 5 आ रहा है, मतलब कि 2 और 5 का combination आ रहे है, factors, और 1 तो रहता ही है, 1 को तो मतलब छोड़ना ही नहीं है, so this is terminating decimal, now the last part, 19 नापान 30, 19 नापान 30 में देखे, 19 प्राइम नंबर है, तो definitely there is no any count order other than 1, तो यह simplest form में आलड़ी दिया हुआ है, fraction को, तो किवाग 30 के factors निकालेंगे, और यह चेक करेंगे, कि इसके factors 2 या 5 आ रहा है या नहीं, या कोई another factor आ रहा है क्या, यदि करते हैं तो मिलेगा 2 into 3 into 5, तो यहाँ पर देखिए 2 और 5 तो आ रहा है, बट 3 एक extra number है, इसलिए इसका जो decimal representation होगा, वो non-terminating recurring होगा, Question number 2, Convert each of the following decimals into a vulgar fraction in its lowest terms, पहले समझते हैं कि vulgar fraction होता क्या है, देखिए, वलgar fraction ऐसा fraction होता है, जिसमें something upon something रहता है, और यह जो b है, लेकिन जो b होना चाहिए वलgar fraction में, इसको हम 10 to the power something के form में represent न कर पाएं, ऐसा यह दि form मिलता है कोई किसी fraction का, तो उसको बोलते हैं vulgar fraction, मतलब कि simplest form of any restaurant number, may be considered as vulgar fraction, तो जैसे कि हम यहाँ पर वही काम करेंगे, यहाँ पर हमें मिला है 0.65, इसको हमें fraction में करना है, लेकिन vulgar fraction में, कैसे करेंगे, देखिए धान से 0.65 को, हम यदि rational number में लिखना चाहिए, तो decimal को हटाने के लिए, हम numerator में 100 से, और denominator में 100 से मिलेगा, अब यहाँ पर जो यह 100 है, तेखिए 100 को लिख सकते हैं किस तरीके से, लिख सकते है 10 is about 2, तो हम इस तरीके से न लिख पाएं, हमें ऐसा बनाना है इसको, इसका मतलब कि इन दोनों में से, numerator में से और denominator में से, common factor जितने भी होंगे, उसको cancel out करना ही है, तभी हमें vulgar fraction मिलेगा, in its lowest terms, तो करेंगे क्या हम, हमें 100 को हटाने के लिए, हमें numerator और denominator में, common factor से divide करना पड़ेगा, तो यहाँ पर 5 common है, चलिए 5 से divide करते हैं, 5 बंज़ 5, 5, 3, 17, 5 तो 10, 20, मिंस आगया 13 अपां 20, अब ये 20 को, 10 to the power something के फार में, हम express नहीं कर सकते हैं, so this is a vulgar fraction, this is your answer for this part, now the second part, ध्यान देज़ेगा 1.08 है, 1.08 को लिख सकते हैं हम, 108 अपां 100, क्योंकि इतना आपां 1 ले करके, देखेंगे, हम पर decimal second plus पर है, तो 100 से में प्लाइ कर दिया, हमने numerator में, और denominator में भी 100 से, तो मिल गए आपको 108 अपां 100, अब यहां पर 100 को, और 108 में, देखेंगे की, कोई common factor है क्या, और सो cancel out कर लेंगे, तो 2 से cancel out already हो जाएगा, तो 25 जाएगा, तो 25 जाएगा तो 25 जाएगा, यदि और common factor होंगे, सब को कड़ा लेंगे, ठीक है, तो यहां से कटेगा, 2 से फिर से, तो 25, और 2 से कटाएगे, 2 जाब 4, और 2 से जाब 14, मतलब हो जाएगा, 27 अपां 25, तो 27 अपां 25, is a vulgar fraction, तो we have converted, now the third part, of question 2, 0.075, देखे ध्यान से, 0.075 को हमें, vulgar fraction में convert करना है, तो क्या करेंगे, decimal 3rd plus पर है, तो हम multiply कर लेंगे, numerator में 1000 से, और denominator में 1000 से, मतलब यह हो जाएगा, इतना आपां नुमा लिए सकता है न, तो 1 इसका denominator है, तो लिख देंगे हापर 75, क्योंकि multiply कर लिए हमने 1000 से, whole आपां, नीचे हो गया, 1 जी, 30 zeros, तो यहाँ पर हम numerator और denominator को, cancel out करेंगे, क्योंकि वलगा fraction मतलना है, तो जो denominator होना चाहिए, वो 10 to the power something के फ़र में नहीं होना चाहिए, और यहाँ पर आप देख सकता है, कि 1000 को लिख सकता है, 10 to the power 3, तो आईसा नहीं होना चाहिए, तो हमें इसको cancel out करना पड़ेगा, तो let us do that, 5 से cancel out करते हैं, तो 5, 1 जा 5, 5, 5, 25, नाज करते हैं, 5, 10, 200, फिर 5 जाएगा, 5, 3, 15, and 5, 4, 20, अब आगे हैं आपर 3 अपान 40, 3 अपान 40 is the vulgar fraction, for this decimal, now the fourth part, 2.016, देखें, 2.016 को, यदि हमें करवट करना है, vulgar fraction में, तो यहाँ पर देखिए, अपान 1 ले सकते हैं, और multiply कर सकते हैं, numerator में 1000 से, क्योंकि decimal 3rd place पर है, यह हो जाएगा, 0, 2, 0, 1, 6, whole upon, multiply कर देखेंगे, यदि denominator में 1000 से, तो मिल जाएगा नीचे, 1000, अब यहाँ पर देखिए, denominator जो है, 10 to the power something के फ़र्म में, express कर सकते हैं, मतब 10 to the power 3 के फ़र्म में, तो हमें एकरना है कि, दोनों इस numerator में से, और denominator में से, common factors को cancel out कर लेना है, तभी हमारा vulgar fraction बन पाएगा, तो let us do that, 8, 5, 0, 40, and 1, 16, 8, 2, 0, 16, यहाँ से करेंगे 8 से, 8 बन जा 8, 2 बचा 20, 8, 2, 0, 16, and 4 बचा 40 हो गया, 8, 5, 0, 40, मतलब कि मिल जाएगा हमे, 252, whole upon 125, अब यहाँ पर देखिए denominator को, 10 to the power something के फ़र्म में, express नहीं कर सकते, तो this is a vulgar fraction, मतलब कि वही करना है, आपको maximum common factors को cancel out कर लेना है, जो मिले लास्ट पार्ट, 1.732, देखिए, 1.732 को vulgar fraction में करवाट करने के लिए, decimal 3rd place पर है, तो numerator में हम कर देंगा, मैं परपलाई 1000 से, और denominator में भी कर देंगा 1000 से, तो हमें क्या बन जाएगा, 1.732 numerator में, और नीचे हो जाएगा 1000, अब यहां numerator और denominator में, जो count factor होंगे maximum, उसको cancel out करेंगे, तो numerator में देख रहे हैं, आपकि 32, 4 से cancel out हो जाएगा, तो हम 4 से पहले-पहले cancel out कर लेते हैं, तो 4, 4, 16 होता है, 1, 13 हो गया, 4, 3, 12, 4, 3, 12, यहां करते हैं, 4 से 4, 2, 8, 220, 4, 5, 20, 0, अब यहां पर कुछ cancel out नहीं हो पाएगा, तो यही आपका हो गया, vulgar fraction, 4, 33 अपान 250, this is vulgar fraction, for this decimal, question number 3, convert each of the following fractions, into a decimal, इस question में, total 8 parts हैं, तो first part में नहीं लिखा है, 1 upon 8, इसको हमें decimal form में convert करना है, तो आप तो सा ध्यान देंगे इस fraction को, तो denominator है, इसके factors के वल 2 आएंगे, इसका मतलब कि इसको हम आसानी से, इस तरीके से कर सकते हैं, बिना divide के भी कर सकते हैं, जैसे कैसे कैसे करेंगे, 1 upon 8 इसको लिखे सकते हैं, यहां पर 1 upon 8 के factors लिख लिए यहां पर, 2 into 2 into 2 होगा, अब मैं करना क्या है, कि यहां पर 2 यह थी 3 times आ रहा है, तो हमें इन सब का, एक जोडा बनाना है, एक pair बनाना है 5 के साथ, मतलब कि 5 भी 3 times मतलब लए कर लेंगे, डिनोमेटर में, यदि टिनोमेटर में करते हैं 5 स मतलब लाई, तो निमेटर में भी करना पड़ेगा, तभी तो balance बना रहेगा, ठीक है, ऐसा करने के बाद देखें, आप 2 और 5, दोनों मिलेंगे, मतलब लाई होंगे, तो यह हो जागा 10, हैगे नहीं, और यह 2 और यह 5 मिलेंगे क्या आप जागा 10, और यह 2 और यह 5 मिलेंगे क्या आप जागा 10, तो 1 के आगे 3 0 हो जाएंगे, हैगे नहीं, बहुत असान हो गया, और निमेटर मुट्पलाई कर लेजिए, 5 5 25, 5 25, तो 125 होल अपान, यह आगया 1 0 0 0, अब डिवाइड करना आअसान है, क्योंकि decimal तो यही है, इस decimal को 3 प्लेस, लेट साइड मिले जाएंगे, यदि 3 प्लेस लेट साइड मिले जाते हैं, तो मिलेगा हमें 0.125, तो इस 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 देसिमल रिप्रेजेंटेशन, आफ 1 अपान 8, यहाँ भी 32 के फैक्टर्स होंगे, केवल 2, 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 5 टेम्स आएगा, इसका मतलब कि यह नंबर, टर्मिनेटिंड डेस्मल है, और टर्मिनेटिंड डेस्मल है, तो इसको आसानी से बीना डिवाइड के भी कर सकते हैं, चलिए करते हैं, 3 इंटू 5 इंटू 5 टेम्स आएगा, तो हमें करना है कि जो 2 हैं, उनके लिए कर्स्पॉंडिंग 5 हमें मनिपलाई करना पड़ेगा, तभी 10 के फार्म में कर्वाट होगा, तो इंटू 5, इंटू 5, जितने भी 2 हैं, उतने 5 से में पड़े कर देंगे, और नुमिरेटर में भी, तो हमने 5 टेम्स 5 से में पड़े कर लिया, और नुमिरेटर में भी हमने कर लिया 5 टेम्स, अब यहां देखे, यह 2 और यह 5 मिलकर 10 हो जाएंगे, और ये 2 और ये 5 मिल का 10 हो जाएगा मतलब जितने भी 2 हैं उतने 0s वाला 1 के आगे 0 लग करके उतना नमर बंदना आ सकते हैं तो ये तो आसानी समट ले हो जाएगा बट numerator में थोड़ा मंट इपलाई करना थोड़ा सा कठीन हो जाएगा वैसे आसान है देखिए कि हम धान्स कैसे करेंगे ये 525 होगा और 525 होगा 25 25 जा 625 होगा और 625 जा कितना होगा ये आपका हो जाएगा 3125 इतना मिल गया जब हमने मट बलाई किया इतने को इतना जब मट बलाई किया तो मिल गया हमें 3125 अब इससे में प्लाइ कर लेंगे 3 में तो आपको फाइनल मिल जाएगा 9 3 7 5 ठीक है मने प्लाइ करने आपको आना चाहिए फास्ट so you must know that कर लिजेगा तो कि यहाँ पर नीचे डिनमेटर में 1 के आगे 5 0s लगाएंगे जितने pair बन रहे हैं उतने 0s बनेंगे 1 2 3 4 5 अब divide करना आसान है क्योंकि decimal यहाँ पर है और decimal यहाँ पर है तो 1 2 3 4 5 मतलब कि इसका decimal आजाएगा 0.0 क्योंकि यहाँ पर 0 रहेगा 9 3 7 5 9 3 7 5 तो terminating decimal था इसलिए हमने ऐसे किया यह terminating नहीं रहेगा तब तो हमें division method ही apply करना पड़ेगा ओके now the third part 44 अपन 9 देखिए यहाँ पर 9 है 9 की factors होता है 3 इंडि 3 तो यह non-terminating regering decimal है तो इसको तो division method से ही हम बढ़ेंस कर पाएंगे तो हम जो divide करेंगे तो आपको मिलेगा इतना देखिए 9 से divide करेंगे तो 4.888 यह 8 जो है repeat हो रहा है इसका मतब इसका जो decimal representation होगा वो आएगा 4.888 dot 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 means इसको आप लिए सकते हैं 4.88 ठीक है ऐसे divide कर लिजएगा देखिए लास्ट में 80 हमेशा आ रहा है ना 9872 फिर मैनस करने पर 80 फिर से यहाँ पर जाएगा तो 9872 फिर से मैनस करेंगे 8 आएगा ऐसे बार-बार repetition होता रहेगा और कब तक चलेगा यह infinite तक so this is your decimal representation of this number now the fourth part 11 upon 24 आप यहाँ बते सकते हैं कि 24 के factors में 3 भी आता है so it is a non-terminating recurring decimal तो हम divide करेंगे जो division method होता है उससे तो हमें मिलेगा कुछ इस तरीके से धान देजोगे यहाँ पर 0.458 458 तक तो सही आ रहा है उसके बाद से 3 3 repeat हो रहा है क्योंकि 80 आएगा 72 आएगा फिर से मानस करेंगे वैसी आता रहेगा so हमारा जो इसका decimal representation होगा यह हो जाएगा 0.458 3 3 3 dot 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 अब जो 3 बार बार repeat कर रहा है इस पर हम बार लगा देंगे तो ऐसे लिए सकते हैं 4 5 8 3 बार so this is your answer for this part now the 5th part 12 बार 13 यह हम इसको डिवाइड करते हैं 13 से 12 में 2 3 0 7 6 फिर यही block of digits फिर से आएंगे मतलब कि 9 2 3 0 7 6 dot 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 तो इसी को लिए सकते हैं 0.9 2 3 0 7 6 बार यह आपका answer हो जाएगा now the 6th part 27 बार 44 आप देख रहे हैं 44 के जो factors होते हैं वो होते हैं 2 x 2 x 11 यहाँ पर 2 तो आ रहा है बट 11 भी एक नया factor है इसलिए इसका जो decimal representation होगा वो non-terminating recurring होगा तो इसको actually divide करके हम find कर सकते हैं जब divide करेंगे तो हमें ऐसा मिलेगा और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो 3 6 है 3 6 3 6 यह repeat करेगा so इसका decimal representation होगा 0.61363636 dot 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 इसका मतलब कि 3 6 पर बार लगा सकते हैं मतलब हो जागा final इसका representation 6 1 3 6 बार so this is your answer now the 7th part 2 whole 5 upon 12 यदि इसको improv मतलेंगे तो 29 upon 12 होगा और 12 के factors होगे 2 into 2 into 3 इसका मतलब कि हमें यहाँ पर 3 मिल रहा है तो इसका decimal representation होगा वो non-terminating recurring होगा तो divide करने पर actually हमें ऐसे मिलेगा और यहाँ पर देख रहा होगे कि 1 के बाद 666 आता रहेगा तो यह 80 आएगा 72 72 minus होता रहेगा तो आपका यही decimal representation बनेगा मतलब कि 2.41666 dot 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 ऐसा decimal में आएगा तो 2.41 2.416 बार यह आपका decimal representation होगा for this part now the last part 1 whole 31 upon 55 यह इसको हम करेंगे improper fraction में convert तो यह मिलेगा हमें 86 upon 55 और यह हम divide करेंगे actual division से तो हमें मिल जागा कुछ इस तरीके से तो 1.56363 dot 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 ऐसा आजाएगा इसका मतलब कि इसका decimal representation हो जाएगा 1.56 जो 63 है वो repeat कर रहा है बार बार 6363 dot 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 आएगा इसका मतलब लिख सकते हैं 1.53 by this is your decimal representation for this part question number 4 express 15 upon 56 as a decimal correct to 4 decimal places देखें यह जो 15 upon 56 है इसको express करना है decimal के form में और correct to 4 decimal places तक करना है तो जब भी बोले कि correct to 4 decimal places तक करिए या 5 decimal places तक करिए तो क्या करना होता है कि जितने decimal places तक पूछा रहता है उससे 1 decimal place जागा तक divide करते हैं और उसके बाद हम उसको round up कर लेते हैं मतलब कि मैंने यहाँ पर किया है तो आप देख रहेंगे यहाँ पर मैंने divide किया है तो 0.26785 यहाँ पर 5 decimal place तक मैंने divide किया और जो 5th place का decimal यहाँ पर है इसको round up करना है मतलब कि हमें यह 4 decimal place तक लिखना है ठीक है इसको मैं यहाँ पर पहले लिख लेता हूँ यहां और मैंने इसको convert किया तो 5 decimal place टक मैंने किया है 2, 6, 7, 8, 5 ठीक है यह जो 5th place का decimal number है डिजिट जो है यह 5 है मतलब कोई 5 हो या 5 से बड़ा हो यदि round off करना होता है तो 5 के equal हो या 5 से बड़ा हो तो क्या करते है इसको हटाने के लिए उसके left में जो number है मतलब 8 8 में 1 increase कर देते है मतलब इसको round off यदि करेंगे ठीक है 5 यदि round off करेंगे तो मिल जाएगा हमें 0.2679 और इसको हम leave कर सकते हैं या इसके आगे आने वाले जितने मी number से उन सब को हटा सकते हैं यदि हम round off करते हैं यदि तो तो यह 4 decimal place तक correct to 4 decimal place तक यह आपका decimal representation है 15 upon 56 का ठीक है पहले आप इसको 5 plus तक divide करेंगे उसके आगे भी होगा बट आपको करना नहीं है क्योंकि आपको तो 4 decimal place तक चाहिए तो क्योंब 5 तक करके और इसको round off कर लिजिए वह हमने करेंगे question number 5 express 13 upon 34 as a decimal correct to 3 decimal places तो इसको decimal 13 upon 34 को 3 decimal place तक express करना है तो पहले इसको decimal में करमट करेंगे देखे 3 decimal place तक पूछा है तो आप इसको divide करेंगे 4 decimal place तक जब हमने divide किया 34 से 13 में तो हमें मिल गया 0.3823 मतलब कि हमने 4 decimal place तक किया ठीक है और जो 4th place का decimal है मतलब 3 है इसको हम round up करेंगे 0.3823 देखे 3 less than 5 है तो यदि हम इसको round up करेंगे तो 3 हटेगा और यहां 2 पर 2 में कोई change नहीं होगा क्योंकि जब 5 रहता है या 5 से बढ़ा रहता है तब add करते हैं left में तो हम इसको हटा सकते हैं तो और में digits आएंगे बट उनको ignore कर देना है क्योंकि आपको तो बस मतलब है कि इसके 2 के just right side में कौन सा digit है यदि less than 5 है तो 2 में कुछ change नहीं करेंगे और अराम से 3 digit का number बन जाएगा मतलब 0.382 यही आपका होगा इसका decimal representation correct to 3 decimal places है ना? question number 6 by actual division so that first part 11 upon 9 is equal to 1.2 bar करना क्या आपको है यहां पर इसमें 4 parts हैं तो first part में 9 से यहां पर देखे divide करेंगे 11 में actually divide करेंगे जो division method होता है उससे और देखेंगे कि 1.2 bar आ रहा है कि नहीं हमें so करना है जब हमने divide गए यहां पर 11 में 9 से तो देखेंगे पहली बार 1 बार गया 9 से 2 बचा 20 फिर 9 टू जा देखेंगे 18 हो गया फिर 2 मैनस हुआ फिर 0 बढ़ा फिर 9 टू जा 18 पतलब कि 2 2 2 2 repeat हो रहा है तो आप यहां पर देख पा रहे हैं और exam में आपको यहीं लिखना है कि आपको यह division दिखा देना है actually divide करके कि सच में 1.2222 repeat हो रहा है ठीक है तो लिखेंगे आपर by actual division we have 11 upon 9 is equal to 1.222 dot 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 तो यहां पर जो 2 है वो repeat कर रहा है तो 1.2 bar so we have shown that 1.2 bar होगा यहां से तो ठीक ऐसे ही सारे parts को करना है तो में रिखाल से आप कर सकते हैं और यह बहुत असान है सारे parts को आप divide करिए और जो भी decimals आएंगे उसको ऐसे करके दिखा दीजिए तो question 6 के जो other parts है वो आप करिएगा हम लोग move करते है question 7 पर क्यों question 7 बहुत जिदा important है question 7 express each of the following as a vulgar fraction in simplest form तो यहां पर क्या करना है कि जो भी यहां पर दिये हुए है 8 parts है actually अम मैंने first part लिखा है यहां पर तो उन 8 parts को हम one by one करेंगे तो मैंने first part को यहां पर लिखा है धान समझेगा सभी को क्या करना है vulgar fraction में बिदलना है अब vulgar fraction क्या होता है ऐसा fraction जो p by q के form का हो और q को हम 10 to the power something के form में न लिख पाएं यदि ऐसा नहीं लिख पाते हैं 10 to the power something तो उसको बोलते है हम लोग वलगर fraction तो हमें क्या करना है 0.5 को ऐसे ही एक्सप्रेस करना है तो कैसे कैसे हम एक्सप्रेस करें 0.5 बार को हम stepwise समस्कते हैं सभी को देखिएगा सारे parts को आपको समझ में आ जागा कैसे करना है ठीक है सबसे पहले यहां suppose करेंगे let let x is equal to 0.5 बार अब यहां पर देखिए कि 5 बार है मतलब कि 5 को हम कई बार repeat कर सकते हैं तो मिले सकते हैं यहां पर 5 5 and 5 dot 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 यह जो बनाएंगे आप इसको माल लेंगे first equation ठीक है अब आप देखेंगे यहां पर dot के बाद यह जो decimal के बाद कितने digits पर बार लगा है तो किवल एक पर लगा है त तो 1 के आगे उतने जिरूज बढ़ाएंगे मतलब 10 10 से multiply कर लेंगे left side में और right side में तो यहां पर जो concept है वो यह है कि decimal को जितनी भी यहां पर digits पर बार लगा है decimal को उनके आगे ले जाना है concept यहां पर बस इतना ही है तो 10 से multiply करेंगे left side में right side में first equation के तो क्या मिलेगा multiplying by 10 on both sides by our first equation we get left side मिलेगा हमें 10x is equal to यहां मिल जाएगा 5 point देखिए यहां पर यह decimal राइट परस में चला जाएगा यहां पर तो यह 5 5 को हम वैसे भी repeat कर सकते हैं तो 5 को 3 बार फिर से लिख लिख लिजएगा dot dot ऐसे लिख सकते हैं बिल्कुल तो यह हो जाएगा second equation ठीक है आप सोचने होंगे यहां पर 3 बार में 5 को लिख दिया तो कोई गलत हुआ क्या नहीं गलत बिल्कुल नहीं हुआ क्योंकि 5 जो है आप infinite times तो लिख सकते हैं तो क्यों न मैं जितना चाहूं उतना लिख पाऊं यहां पर है कि नहीं तो कोई भी ग्रबड़ी नहीं होगी तो ह हमने इसको second equation से मान लिया अब क्या करना है कि first equation को second equation से separate कर लेना है तो हमने अब यहां पर ऐसे लिख लिया second equation उसके नीचे first equation आप separate करेंगे तो sin change हो जाएगा माइनस माइनस यहां पर धन्द जिगा यदि हम 5.555 में से मानस करते हैं 0.555 तो decimal के right side में जितने भी digits हैं यह स सारे सारे सेम हैं तो सब के सब cancel out हो जाएंगे और decimal के right side में 5 है और यहां 0 है तो मैनस होगा तो 5 ही बचेगा इस उकल टू यहां क्या होगा 10x में से x मैनस करेंगे 9x अब यहां पर x के value आसानी सिंगल जाएगी 5 अपा 9 ठीक है और यहां पर देखिए यह vulgar fraction में already है क्योंकि 5 और 9 में कोई भी count filter नहीं बचा तो this is already a vulgar fraction तो हमें यही तो करना था this is your answer for this part एक बात और बता चाहूंगा इसमें एक shortcut method भी है जैसे कि हम चाहें कि यदि ऐसा दिया हो x is equal to 0.5 bar हम चाहते हैं कि इतना बढ़ा ना करें बलकि shortcut में find कर लें कि 0.5 bar का decimal representation क्या होगा तो simply करना क्या है देखिए decimal के left में यदि 0 है और decimal के right side में सभी पर बार लगा है तो करना क्या है कि जो decimal के right side में जितने digits होंगे उनको लिखेंगे और उनको divide कर देंगे उतने 9 से जितने बार लगा है तो यहाँ पर तो क्यवल 1 पर बार लगा है तो क्यवल 9 से divide करेंगे ए एक बार यदि माली जी ऐसा होता 0.52 बार ऐसा हुआ होता तो हम क्या करते 52 लिखते हैं और अपान 99 लिखते हैं मतब यह करना पड़ता है चलिए जैसे जैसे हमारे questions आएंगे वैसे वैसे मैं shortcut method discuss कर दूँगा side में last में ओके चलिए now the second part 0.43 बार यहां पर पहले सा पोज कर लेंगे let x is equal to 0.43 बार तो हम इसको expand करके लिख सकते हैं तो 43 को यदि repeat करेंगे 3 times तो मिलेगा axis equal to 0.43 4343 हम चाहें जितनी बार चाहें repeat करके लिख सकते हैं तो हम तीन बार लिखना चाहते हैं दिखाना चाहते हैं कि साच में यह क्या number है इसको माल लेते हैं first देखें यहां पर अब देखेंगे कि decimal के right side में जो digits हैं उन पर कितने पर बार लगा है तो यहां पर दो digits हैं दो बार लगा है तो क्या करेंगे 1 के आगे 20 लगाएंगे और जो नमर बनेगी मतलब 100 से multiply कर देंगे left side में और right side में ठीक है हमारा concept यहां पर यह है कि decimal को जितने बार लगा है digits पर उसके आगे ले जाना है तो यहां पर 100 से multiply कर लिजिए multiply by 100 on both sides we get multiply करेंगे तो क्या मिलेगा left side में 100x is equal to right side में decimal 2 प्लेस आगे जम कर जाएगा तो मिलेगा 43 point 4343 and 43 देखिए 43 को मैंने 3 बार लिखा यहां भी क्योंकि 43 को आप चाहें जितनी बार चाहें उतनी बार repeat कर सकते हैं तो 3 बार इसे लिख रहा हूं कि ताकि यह सेम तरह से दिखे decimal के right side में तो हमें subtract करने में आसानी होगी इसको माल लेगे second equation अब first equation को second equation से subtract कर देंगे तो मैंने second equation के नीचे first equation लिख दिया है अब देखिए decimal के right side में जो यहां पर numbers है दिजिट्स है वह exactly same है जो यहां पर decimal के right side में है मतलब कि यदि infinite से हम subtract करते आएंगे तो यह सब 3-3 0 4-4 0 यहां तक 4 में 4 0 हो जाएगा तो पूरा complete यह 0 हो जाएगा decimal के right side में यहां पर देखिए 3 है sorry left side में तो 3 है और 3 में से 0 मानस करेंगे यह फिर 43 तो 43 ही रह जाएगा यहां मिलेगा 43 is equal to 100 में से यदि x मानस करेंगे तो 99 x और यदि x के value find करेंगे 99 को transpose करना होगा तो मिलेगा 43 upon 99 अब इसका जो shortcut rule है देखिए यहां पर 43 upon 99 में कुछ count factor नहीं है तो यही आपका answer हो गया ठीक है लेकिन हम यदि shortcut method discuss करें तो आपका दिया हुआ axis call to 0.43 bar तो मैंने बताया था कि decimal के left side में यदि 0 हो और decimal के right side में दोनों पर बार लगा है तो directly अब का करेंगे आप 43 में जो भी decimal के right side में digits होंगे उनको लिखेंगे upon divide कर देंगे कि जितने numbers पर जितने digits पर बार लगा रहेगा उतने 9 से यहां पर दो digits पर लगा है बार तो 2 9 से divide करेंगे और यही आपका हो जाएगा यहां भी suppose कर लेंगे लेट x is called 0.158 तीनों पर बार है यहां पर तो 0.158 158 लिख लेंगे और इस equation को माल लेंगे first अब यहां देखिए decimal के right side में जो 3 digits हैं उन सब पर बार लगा है तो 1 के आगे 3 जो बढ़ाएंगे जितने पर बार लगा राता है उतने 0 बढ़ाते हैं right side में देखिए decimal जम कर जाएगा 3 plus forward तो मिल जाएगा हमें 158.158 158 3 times और लिख लेंगे क्यों क्यों से फर्क नहीं पढ़ने वाला तो हमने 3 times लिख लिए 158 158 158 और इसको माल लेंगे second equation देखिए first equation को second equation में से subject करेंगे second equation मैंने उपर लिख लिए है और यहाँ नीचे लिख लिए है उसके first equation decimal के नीचे decimal रखेंगे और देखिए decimal के right side में यहाँ पर पूरा का पूरा cancel out हो जाएगा और जो बचेगा 158 मैनस होगा 0 से 158 ही मिलेगा मनतब कि 158 में से मैनस करेंगे 0 तो 158 मिलेगा और यहाँ हो जाएगा 999 x अब इसको transpose करेंगे तो मिलेगा हमें 158 upon 99 999 और 158 और 999 में कोई count factor नहीं दिख रहा तो यही आपका vulgar fraction है और this is your answer for this part लेकिन हम इसका shortcut discuss करना चाहते हैं समझे का ध्यान से जो हमारा x परवर दिया था 0.158 तो देख रहे हैं कि decimal के right side में यह जो 3 digits हैं सब पर बार लगा हुआ है now the fourth part 1.3 bar क्यों 3 पर बार लगा है तो यहां suppose कर लेंगे let x is equal to 1.3 bar और x is equal to 3 को हम 3 बार इबट कर रहे हैं लिख लेंगे जैसे पहले लिख रहे थे यह है first equation अब यहां पर धान देजिए 3 पर बार है मतलब एक digit पर बार है ठीक वही काम करेंगे 1 के आगे 1 0 बढ़ाएंगे मतलब 10 बनेगा बस हम चाहते हैं कि decimal जितने पर बार है उसके आगे चला जाए एक बार तो हमें मिलेगा second equation we will get 10 simply करेंगे left में तो मिलेगा हमें 10x right में मतलब लाए करेंगे तो decimal place one place right में चला जाएगा मतलब मिल जाएगा 13.333 और 3 को हम चाहें जितनी बढ़ चाहें उतनी बार ले सकते हैं तो हमने तीन बार फिर से लिख लिए यहां पर और इसको माल लेंगे second equation अब first equation को second equation में से minus करेंगे तो मैंने second equation लिख लिए यहां पर और उसके नीचे first equation तो यहां सबट करेंगे तो क्या मिलेगा देखे साइन चिंज हो जाएगा यहां पर तो minus करेंगे decimal के right side में 333 है यहां भी और उपर भी नीचे भी तो यह cancel out हो जाएगा और 13 में से 1 minus होगा 12 बच्चेगा fraction में करवाड करना है तो कोई भी count factor नहीं होना चाहिए numerator में denominator में तो इसको cancel out कर लेते हैं simplest form बनाते हैं 339 and 3412 so मिलेगा में 4 अपन 3 so this is your required वल्गा fraction इसका जो start का टूल है उस समस्से लेते हैं x पर अबर दिया हुआ है 1.3 बार क्या करेंगे इसको दिखें ध्यान से 1 जो दिया हुआ है decimal के left side में उसको लिखेंगे 1 plus 0.3 बार ऐसा लिखने के बार लिखेंगे ऐसे 1 plus ठीक है 0.3 बार को हम करना जानते हैं इसको directly कैसे express करते हैं rational number के form में क्या करते हैं 3 लिखते हैं और अपन ये जो 3 पर बार एक बार लगा हुआ है तो एक बार 96 बाट करेंगे ठीक है अब इसको solve कर लेते हैं 9 मैं 9 3 12 12 बार 9 आँ गया और इसको solve कर सकते हैं 3 से 3 3 9 and 3 4 12 means आगया 4 बार 3 तो ऐसे आप शार्टकर तरीके से solve कर सकते हैं now the 5th part 4.17 बार यहां suppose कर लेंगे let x is equal to 4.17 बार तो x is equal to 4.1717 लिखा जा सकता है और यहां पर इसको माल लेंगे इस equation को first अब आप देख रहे हैं कि decimal के right side में 1 और 7 यहीं दो digits हैं जेनर बार लगा है तो क्या करना है 1 के आगे 2 0 पढ़ाईए जो number बनेगी उसे समय रप्लाई करना है इस first equation में left side में और right side में multiplying by 100 on both sides of equation 1 we get देखिए 100 सम्प्लाई करें कि हाँ पर मिलेगा left hand side में 100x is equal to decimal यहां पर 2 प्लेस right side में jump कर जाएगी मतलब मिल जाएगा हमें 417 0.171717 देखिए 1 7 को मैंने 3 times again लिखा क्योंकि इससे कोई फ़क नहीं पढ़ेगा क्योंकि 1 7 जो है infinite time से लिख सकते है डॉट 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 इसको माल लेंगे second equation अब first equation को second equation में से subtract कर देंगे तो हमने यहाँ पर second equation और उसके नीचे first equation लिख दिया है देखिए decimal के नीचे decimal आप जरूर रखेंगे तभी आप subtract अच्छे से कर पाएंगे तो यहाँ से decimal के right side में जो digits है वो exactly same है तो सब के सब cancel out हो जाएंगे और decimal के left side में 7-4 is 3 और यहाँ होगा 1 & 4 100x में से यदि x- करेंगे तो मिलेगा 99x तो आप समझ गयोंगे कि यहाँ पर x की value निकलने के लिए तो यह हो जाएगा 413 upon 99 अब देखना होगा कुछ common factor हो सकता है क्या है आप cancel तो 4 3 कितना होता है 7 or 1 8 तो यहाँ पर 3 से divide होने माले यह number नहीं है so therefore यही होगा आपका vulgar fraction और यही आपका होगा answer अब थोड़ा सथ check कर लेते हैं इसके shortcut method तो यहाँ पर दिया होए x is equal to 4.17 bar करना क्या है देखे क्या करते है 4 जो यहाँ पर अलग से दिया होए 4 को plus कर लेंगे 0.17 bar ऐसा लिखा जा सकता है 4.17 bar को ठीक है जब ऐसा लिख सकते हैं तो 4 plus यहाँ पर आपको पता है कैसे करना है 0.17 bar रहेगा तो 17 में divide कर देंगे उतने 9 से जितने पर बार लगा है तो 2 digits पर लगा है बार तो double 9 से divide करेंगे अब इसको simplify करेंगे और solve करेंगे तो आपका जो यह number आएगा बिलकुल ही 413 आएगा और उसमे 99 से divide होगा है तो this is your right answer जो कि यहाँ पर आया था now the sixth part 0.12 bar किवल 2 पर बार दिया हुआ है आपद सपोज कर लेंगे x is equal to 0.12 bar तो इसको ले सकते हैं x is equal to 0.1222 dot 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 इसको माल लेंगे first equation अब यहाँ पर ध्यान देजेगा किवल 2 पर बार है तो 1 के आगे एक 0 बढ़ाएंगे जो number मिलेगा उससे मिलाई कर लेंगे देखें यहां कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है यहां पर हम लोग कर रहे हैं sixth part और जो fifth पांचवे part तक हाना जो भी जितने पर बार था उतने ही 1 के आगे 0 बढ़ा करके जो number मिल रहे थी उससे मिलाई कर रहे थे हैं आपर और सब में ऐसे ही करना है तो यहां देखते हैं क् मिलता है multiply by 10 on both sides of equation 1 we get देखें मिलेगा 10x is equal to 1.222 dot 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 ठीक है क्योंकि decimal चला जाएगा right side में एक position तो ऐसे मिलेगा इसको माल लेंगे second equation अब जो first equation को second equation से subtract कर देंगे तो second equation से लिखा मैंने और उसके नीचे लिख दिया minus first equation यहां पर और decimal के right side में देखें यहां पर 2 आप जितना चाहा है उतना ले सकता है तो यहां पर 2 आगे 2 बढ़ा दिजिए तो यहां सब minus होंगे right side से यहां पर 2-2 0 हो जाएगे हैं यहां भी 0 हो जाएगा 2-1 यहां पर 1-0 is 1 is equal to यहां देखे 10x में से 1 minus में करेंगे x तो मिलेगा 9x और हम इसको लिख सकते हैं x is equal to 1.1 upon 9 और decimal हटाना जाते हैं तो numerator में 10 से मिले कर दिजे और denominator में 10 से मिले कर दिजे मिलेगा numerator में 11 11 upon 90 तो इसमें कुछ भी count factor नहीं है तो this is your vulgar fraction for this number sorry इसका जो shortcut तरीका है वो देख लेते हैं x is equal to 0.12 bar तो यहां पर ध्यान दिजेगा देखे decimal के left side में 0 है तो यहां पर आप directly लिखेंगे जैसे कि हम लिख देंगे यहां पर 12 देखेंगे और 12 के पहले देखेंगे कौन से number है कितने digits है जिन पर बार नहीं लगा तो किवल एक ह से 1 मैनस कर देंगे whole upon अब 9 लिखेंगे क्योंकि एक ही पर बार लगा है ना 2 पर बार लगा है तो एक बार 9 लिखेंगे और जितने पर बार नहीं लगा उसके लिए 0 बढ़ाएंगे एक 0 बढ़ा देंगे मतलब कि यहां में लेगा 12 मैनस 1 इस 11 अपान 9 0 तो यहां गया देखेंगे तो this is so simple now the seventh part 0.136 bar केवल 36 पर बार है यहां पर तो हम suppose कर लेंगे late x is equal to 0.136 bar तो इसको हम 36 को repeat करके लिख लेंगे तीन बार और इसको माल लेंगे first equation ठीक है अब यहां पर देखिए 1 के आगे जितनी भी डिजिट्स पर बार लगा रहेगा उतने 0 बढ़ाएंगे 1 के आगे और जो नमर बनेगी उसे 7 प्लाई करेंगे first equation में left side में और right side में मतलब कि 100 से प्लाई करेंगे left में तो मिलेगा हमें 100x right side में मतले करेंगे 100 से तो decimal two place right side में जाएगा मतलब कि 13.636 आने लगेगा 13.63636 and 36 मैंने 36 को एक बार लिख दिया है तो आप चाहाँ जितनी बार लिखना चाहें जो repeat कर रहा है उन डिजिस को लिख सकते हैं बिलकुल आप इसको माल लेंगे second equation first equation को second equation में से अब separate कर देंगे तो मैंने यहाँ पर दोनु equation को लिख लिया है second equation पहले उसके बाद से first equation अब decimal के नीचे decimal लिखेंगे ज़रूर आप देखिये separate करते हैं यदि यहाँ पर science change कर देते हैं decimal के right side में देखिए right side से यहां से check करेंगे तो 6-6 is 0 3-3 is 0 ऐसे करते करते यहां तक पूरा यह cancel out हो जाएगा अब उसके बाद 6-1 is 5 decimal रखेंगे 3-0 is 3 तो यह 13 हो जाएगा is equal to 100x में से यदि x- करेंगे तो मिलेगा 99x और यदि transpose करेंगे तो मिलेगा हमे 13.5 अपान 99 अब decimal कोड़ाने के लिए हमें 10 से मेंट प्ले करना पड़ेगा numerator में और denominator में भी मिल जाएगा हमे 135 अपान 990 अब यहां देखिए count factor कुछ मिल रहा है तो हम इसको cancel out कर देंगे 5 से कट आएगे 5 तू जा 10 5 से बंजा 35 5 से गटेगा 5 1 जा 5 5 9 जा 45 5 8 जा 40 अभी भी 9 से cancel out हो सकता है तो 9 3 जा 27 9 2 जा 18 9 2 जा 18 means finally आजाएगा हमेरा 3 अपान 22 चले समझे लेते हैं तो यहां पर देखिए x is equal to 0.136 बार क्यों 36 पर बार लगा है तो क्या करेंगे देखिए धान से पहले-पहले decimal के right side में जो number दिया हुआ है 136 उतना लिख लेंगे इसमें से पहले minus करेंगे कुछ क्या minus करेंगे decimal के right side में जो भी यहां पर digit है 1 है तो 1 minus करेंगे यहां पर यह दि 3 होता तो 3 minus करते ऐसा करने के बाद whole आपन जो यहां पर जितने digits पर बार लगा है मतबकि 3 पर लगा है, 6 पर लगा है तो 2 बार 9 लिखेंगे और जितने digits पर बार नहीं लगा उतनी बार 0 लिखेंगे, एक बार 0 लिखेंगे, क्योंकि 1 ही है, एक डिजिट जिस पर बार नहीं लगा, तो नीचे डिनमेटर में 1 0 बढ़ाएंगे बस, मतलब कि हमें नमर मिल जाएगा 135 अपान 990, तो देखें हमारा 135 अपान 990 अल्रेडी यहां पर था, और वहीं मिला है, क लास्ट पार्ट, 1.57 बार, केवल 7 पर बार है, तो यहां सपोज कर लेंगे, लेट x is equal to 1.57 बार, एंड 7 को 3 ताम से रिपीट करके, डॉट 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 लिख देंगे, और इसको माल लेंगे 1st equation, ठीक है, अब यहां पर देखें, केवल 7 पर एक बार लगा है, तो हम 1 के जागे, एक जरू बढ़ाएंगे, और 10.57 कर लेंगे, फर्स्ट equation के लेट साइड में, राइट साइड में, तो यहां मिल जाएगा, 10x is equal to, यहां पर देखें, decimal एक प्लेस राइट साइड में जाएगा, मतलब कि मिलेगा, 15.777 dot dot dot, इसको माल लेंगे हम, second equation, यहां पर 7 को एक और बार लिख सकते हैं, अपनी convenience को उमसार आप चाहें, तो बढ़ा सकते हैं, जितनी बार चाहें, तो यहां पर देखें, decimal के बाद 4 digits हैं, इसलिए मैंने इसको 7 को एक और बार लिख लिया, तो इसमें कोई problem नहीं होने वाली, क्योंकि 7 को आप infinite times repeat कर लिख सकते हैं, च यहां पर देखें, यहां पर देखां यहीं हम right side से subред करना, start करें, 7बनास 7, 0, 7बनास 7, 0, 7बनास 7, 0, यहां पर देखें, 7 मैं से 5 जाएगा, कि वाली, हमिले लिखा 2.5 में से 1 जाएगा, 4, फिर 1, 14.2 मिल जाएगा, is equal to, यहां परहु जाएगा 9x, अब हम यहीं transpose करेंग 9 को तो मिलेगा हमें 14.2 अपार 9 तो decimal आट आने के लिए 10 से बड़े करेंगे numerator में और denominator में भी तो मिल जाएगा हमें 142 whole अपार 9 0 यहाँ पर भी देख रहे हैं कि कुछ cancel out हो सकता है common factor है तो 2 से डिवाइड कर लेजिए 27 जा 14 होता है 21 जा 2 होता है 71 हो जाएगा और यहार पहुझ जाएगा 248 and 2510 45 बदल मिल जाएगा 71 अपान 45 this is your vulgar fraction तो shortcut में यह थे हम देखना चाहें कि इसको कैसे करेंगे तो समझेगा ध्यान से हमारे पास दिया हुआ है x is equal to 1.57 bar कि बद 7 पर बार लगा है तो पहले क्या करते हैं कि 1 को separate कर लेते हैं इसको लिए सकते हैं 1 प्लस 0.57 bar ऐसे लिखा जा सकता है अब क्या करें कि 1 प्लस देखें 0.57 bar है पहले लिखेंगे आप 57 और 57 में से माइनस कर देंगे जितने पर बार नहीं लगा तो जिस डिजिट पर बार नहीं लगा उसी डिजिट को मैनस करेंगे मतलब यहां पर 5 को मैनस कर लेंगे हो लापान अब 9 लिखेंगे उतनी बार जितनी बार बार लगा है जितने डिजिट पर बार लगा है तो 7 पर बार लगा है एक बार तो 9 लिखेंगे एक बार और जितनी पर बार नहीं लगा उतनी बार 0 बढ़ाएंगे इसके आगे 90 हो जाएगा हो जाएगा 1 प्लस देखे 57 मैनस 5 करेंगे तो मिलेगा 51 sorry 52 यहां मिलेगा 52 हो लपान 90 ठीक है अब यहां देजेगा अब यहां solve करेंगे तो 90 प्लस 52 करेंगे मिलेगा हमें यहां पर 90 प्लस 52 हो लपान 90 इज़िए हम इसको ऐड़ करेंगे तो मिलेगा 2 और 9 में 14 मतलब कि 1 4 2 अपान 90 देखिए वही नमबर आ रही है यहांपर भी तो हम यहां कटाएंगे तो मिलेगा हमें वही चीज सेव नंबर 71 अपा 45 तो इस इस वरांसर तो इस इस आटकर टूल तो हमने सारे क्विशन सॉल्फ किये हैं इसमें यदि आप यहां तक देख रहे हैं तो थैंकिस सो मच और यदि आपको अच्छा लगा वीडियो तो आप लाइक कर सकते हैं आपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और आपको कमेंट बाक्स में आप कोई भी एकसाइस का नाम लिख दीजिए यदि आपका चल रहा है कोई या आपको चाहिए कोई एकसाइस का सोलुशन तो बिल्कुल आप बता सकते हैं मुझसे और यदि आपको कोई दिक्कत है या फिर कोई परसानी है तो बिल्कुल आपको बताइए मुझे क्योंकि नहीं बताएंगे तो पता ने चलेगा मुझे फिर ऐसे ही चलता रहेगा सब कुछ इदि आपको अच्छा लगा तब भी आप कुछ कमेंड़ों साली सकते हैं ओके थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग बाई